आप देख रहे हैं सीटेंड नीज मैं हूँ बढ़वाई गार पुछ वहाँ देखते हैं कुछ खास ख़बरें रोजाबाद जनपत के शुकवाबाद थाना चेत्र के अंद्रकत महनपुरी रोड इतरत गाउं कंत्री में दुफेर सीडियों ने आकास में किनरेचर किया जले में बीमारी के चलते कई मौतों हो चुकी हैं इसी को ध्यान में रखते हुए अधकारियों दौरा गाउं गाउं जाकर नरेचर किया जा रहा है वहीं अधकारी ग्रामिडों को सच्चता को लेकर जागरूग भी कर रहे हैं मंगलबार को भी सीडियो चर्शिद गौर्ड ने गाउं कंत्री का आकस में किनरेचर किया उन्होंने मिनी सच्चवाले के भी नरेचर किया अधकारियों के आगवन को लेकर पहले से ही सापसपाई की चौबन व्यवस्ताएं की गई थी यहां तक कि गाउं को जाने बाली शड़क पर बटे पर काम करने बाले माईदूरों को लगा कर सापसपाई कराई गई यह दोरान उन्होंने ग्रामेनों को जागरूग भी किया उन्होंने सबसे पहले ग्रामेनों को जागरूग करते हुए कहा कि जहां घर के आजबाद गन्दा पाने बराहू उसकी साफ़ाई करें अपने घरों में रखके कूलर की गास को जला दें क्योंकि इससे मच्छर पनपती हैं कई कूडे के धेर दिखाई दें तो परदान को आवगात कराएं जिससे साफ़ाई हो सके उन्होंने कहा कि बखार मलेरिया जैसे कोई भी बीमारी ये किसी को होती है तो तुरंट आस्पताल पहुंचें कि इस मौके पर बीडियो ये डॉक्र योगेंदर कुमार डी पी आरो निरेज कुमार सिन्ना एडी पी ओपी निर्मल कुमार सचिब चामसंदर बरज राज सिंग अनेल कुमार ग्राम परदान परदेब कुमार भी मौजूद रहे तो देखते रहें सीटन नियूज के साथ मुफिस गुपता की एक खास रिपोर्ट पर भी हमने इनको कहा है अब जब जब देखा जाए सर्फ प्रोज अबाद में सबसे बहतर कोई काम कर रहा है तो युवाव जो परदान इसम है क्या कहेंगे लिए जिस तरह से काम देखा जा रहा है जो जमिनिस्तर पर काम बाकी भी दिख रहा है और जो सोच है उसकी प्रेट आए तो उनकरी क्या करना जाएंगे साथ ने इनके द्वारा काफी सई इनिशेटिव देखा है कि हम दो हमें आपकी गलियों में भी इन्होंने काफी अजिए सफ़ाई वगरा मिलता है तो मैं उमीद करता हूं कि यहां के आस-पास के जोगी प